नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel काम की बात में। प्यारे दोस्तों, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो प्लीज़ जल्द से जल्द करें। आज हम अपने चैनल के द्वारा आपको भारत में बहुत बुरी तरीके से फैल रहे रोग मोटापे के बारे में बता रहे हैं। आज जिसे देखो हर तीसरे इंसान को हम मोटापे से ग्रसित देखते हैं। आज हम अपने चैनल के द्वारा मेरे खुद के अनुभव से जो मैंने इस नुस्खे को आजमा के लाभ प्राप्त किया है वो आपसे शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप इसे प्रयोग करके इस भयानक रोग से निजात पाएंगे। प्यारे दोस्तों, इस नुस्खे को आजमाने के लिए हमें एक नींबू लेना है और उसका रस एक कटोरी में निकाल लेना है और जीभ की सहायता से उसे हमें निगल लेना है और 1 घंटे तक कुछ नहीं खाना है, कुछ नहीं पीना है। 1 घंटे होने के बाद हमें एक गिलास गर्म पानी, जो चाय की तरह गर्म होना चाहिए, उसे जैसे हम चाय को पीते हैं वैसे ही सिप सिप करके पीना है। इसके लिए क्या परहेज़ करने हैं वो मैं अब आपको बता रही हूँ। आपको चीनी यानी शुगर का प्रयोग बिल्कुल वर्जित कर देना है। आपको चीनी बिल्कुल नहीं लेनी है। दूध भी लेना है तो वो भी फीका लेना है। खाना में जब हम रोटियां खाते हैं उस आटे में बेसन का प्रयोग करना है, जिससे कि आपको जल्दी फ़ायदा नज़र आए। तीसरा, आपको बाहर की किसी भी चीज़ को जिससे फैट बढ़ता हो उसका प्रयोग नहीं करना है। चौथा, आपको मैदे से बनी हुई चीज़ों से भी परहेज रखना है। पांचवा, कपालभाति और मॉर्निंग वॉक यानी सुबह की सैर ज़रूर से ज़रूर करनी है। छठा, रात को जल्दी सोना है, सुबह जल्दी उठना है। सुबह उठने के बाद आपको कम से कम नहीं 2 से 3 गिलास पानी ज़रूर से ज़रूर पीना है। प्यारी बहनों, प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप इस प्रयास को आजमा कर लाभ प्राप्त करेंगे। आपको हमारा सुझाव कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है, वो तो आप करेंगे ही, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।